तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ आर्टिकल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को आपको ठीक कर देता हूँ, जिन्हें आपको याद करने की आवश्यकता है। तो सबसे पहले आ जाइए बारह से पैंतीस, यहाँ पर आर्टिकल ट्वेल्व टू थर्टी फाइव, जो किसके बारे में बात करता है? फंडामेंटल राइट्स के बारे में बात करता है। सेकंड, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि सिटीजनशिप के लिए हमारे आर्टिकल कौन से हैं? पांच से ग्यारह। सिटीजनशिप के लिए आर्टिकल कौन से हैं भाई? पांच से ग्यारह। ठीक है, इनमें भी आपको क्या करेगा ना, बहुत ज्यादा कंफ्यूज नहीं करेगा, छह सात आठ या ऐसे ऐसे ऑप्शन नहीं देगा, बेकार ऑप्शन कुछ नहीं देगा, फिक्स ऑप्शन देगा। आपको देगा छत्तीस से इक्यावन, बारह से पैंतीस, पांच से ग्यारह, एक से चार। सिटीजनशिप बताइए किसमें है, तो आपको क्या छाटना है? पांच से ग्यारह। ठीक है, ऐसे याद करना है। ओके, तो भाई देख लो, आ, संविधान के अंदर सबसे पहली बात किसकी होती है कि टेरिटरी कितनी है भारत की, इस्टेब्लिशमेंट, फॉर्मेशन, ये वो सब। ठीक है, भारत अपनी बाउंड्री वगैरह सब डिफाइन करता है एक से चार में। पांच से ग्यारह में क्या करता है? सबसे पहले अब देश बन गया, देश बन गया तो अब इसमें कौन रहेंगे? देशवासी रहेंगे, सिटीजन्स रहेंगे। तो पांच से ग्यारह में सेकंड पार्ट के अंदर किसकी बात होती है? सिटीजनशिप्स की बात होती है। अब बारह से पैंतीस यानी कि तीसरे फेज में जब सिटीजन्स आ गए तो सिटीजन्स को कुछ अधिकार भी तो मिलेंगे। तो पार्ट थ्री के अंदर बात होती है किसकी? फंडामेंटल या मौलिक अधिकारों की बात। ठीक है जी, ओके। उसके बाद में आ जाता है आपका पार्ट फोर, मौलिक अधिकार सबको मिल गए, ठीक है जी मिल गए। उसके बाद छत्तीस से इक्यावन यहाँ पर बात होती है directive principles of state policy कि भाई चलो आपको अधिकार मिल गए, आप देशवासी हो गए, अब देश का भी तो कुछ कर्तव्य है आपके लिए काम करने का। तो जो सरकारों के लिए जो पॉलिसी बनाई गई है कि आप इन दिशा निर्देशों पर चलिए, लोगों के लिए ऐसा ऐसा काम करिए, ठीक है। तो सरकार के जो कर्तव्य हैं, सरकार की जो ड्यूटीज आप मान सकते हो, हालांकि ड्यूटी नहीं है, लेकिन डायरेक्टिव प्रिंसिपल का मतलब होता है उनके लिए एक गाइडलाइन का काम करती है। जैसे हम कोई भी काम करते हैं तो हमारा एक मोटिव होता है ना, एक उद्देश्य होता है ना, एक डायरेक्शन होती है ना, तो ये डायरेक्शन देने का काम करती है सरकार को। कौन से आर्टिकल? छत्तीस से इक्यावन। ठीक है भाई। इसके बाद में जो लास्ट इंपॉर्टेंट बचता है वो है चार हो गया, तो चार में एक तो सरकार की बात हो गई। अब भाई सरकार के लिए प्रिंसिपल कुछ बने हैं तो कुछ फिर लोगों के लिए भी तो बनने चाहिए। सरकार आपके लिए कुछ करेगी तो आप भी तो सरकार के लिए कुछ करो, आप भी तो देश के लिए कुछ करो, देश आपके लिए बहुत कुछ कर रहा है, आप भी करिए। तो इसी में ही चौथे में ही पार्ट ए, तो पार्ट चौथे का ए भाग वो क्या कहता है, इक्यावन आर्टिकल जो आपका था छत्तीस से इक्यावन डीपीएसपी हो गया। अब इक्यावन ए के अंदर आ जाती है ड्यूटीज ऑफ सिटीजन्स। ठीक है, ड्यूटीज ऑफ सिटीजन्स, कि सिटीजन्स की या जो नागरिक हैं भारत देश के, उनके क्या कर्तव्य हैं देश के प्रति। पेड़ पौधों को बचाना है, सम्मान करना है, साफ सफाई रखनी, क्या क्या काम है। तो वो जो हमारी ड्यूटीज हैं वो कहाँ दी गई हैं, आर्टिकल 51 ए के अंदर। और पार्ट कौन सा रहेगा संविधान का, चौथा ए। और एक बात और याद रखनी है क्या, कि इसे जोड़ा गया बयालीसवीं अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा। ये बात मैं ऑलरेडी पहले भी बचा, बता चुका हूँ। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 कब बताई थी, किस चीज में बताई थी, जल्दी से बताइए। परसों की क्लास में बताया था शायद, कल फिर रिपीट किया।
सर वो education as education current list 1946।
yes yes, Education को कंकरेंट लिस्ट में जोड़ दिया गया था इसी अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा, ठीक है। तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो संविधान में हुई 1976 में, उसने दो काम किए, एजुकेशन को कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया और ड्यूटीज ऑफ सिटीजन्स ऐड कर दी गई, ठीक है। तो संविधान जब शुरू में बना था तो नागरिकों की कोई कर्तव्य की बात नहीं हुई थी, लेकिन 1976 में नागरिक कर्तव्य इसमें जोड़ दिए गए, ठीक है। तो बस इतनी सी बातें आप लोगों को याद रखने की हैं यहाँ पर आर्टिकल्स में से। अब दोबारा से बता देता हूं, सभी लोग ध्यान से देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। 5 से 11 सिटीजनशिप पार्ट 2, 12 से 35 फंडामेंटल राइट्स या मौलिक अधिकार पार्ट 3, पार्ट 4 36 से 51 स्टेट आपके लिए क्या करेगा, यानी कि सरकार या, अ, देश की जो पॉलिसी है वो आपके लिए क्या कर्तव्य रखती है वो, ठीक है, यानी कि उसके काम करने के लिए क्या गाइडलाइंस हैं वो, तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, ठीक है, मार्ग, मार्गदर्शिका कह लो, ठीक है, काइंड ऑफ। उसके बाद में पार्ट 4 का ही ए भाग, पार्ट 4 ए आर्टिकल नंबर इक्यावन ए जो बोलता है ड्यूटीज ऑफ सिटीजन्स, नागरिकों के कर्तव्य, ठीक है जी। ये हैं बातें याद रखने की यहाँ से। इसके अलावा अब इस पोर्शन में कुछ इंपॉर्टेंट एज सच बहुत ज्यादा नहीं है। अगली बात याद रखने की थी वो 42वें अमेंडमेंट से आया, वो बता ही दिया है।